Hello friends, DK Sinha this side. Stock market में कई बार निवेशकों को, इन्वेस्टर्स को एक हमेशा कंफ्यूजन रहता है। अगर एक सेक्टर के दो स्टॉक अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं तो कौन सा स्टॉक बेहतर नजर आ रहा है, भविष्य में क्या संभावनाएं बने। तो इस दुविधा को दूर करने के लिए आज एक प्रोसेस को फॉलो करते हैं और ऑटो सेक्टर के दो दिग्गज stocks इंडियन स्टॉक मार्केट के Tata Motors and Mahindra and Mahindra की एक कंपैरेटिव एंड कॉम्प्रहेंसिव एनालिसिस करते हैं। एक अनबायस तरीके से एनालिसिस करेंगे, ये दिमाग में रखते हुए कि I am not fallen in love with Tata Motors और महिंद्रा एंड महिंद्रा, और एक हाइब्रिड एनालिसिस अप्रोच को अडॉप्ट करेंगे, fundamental parameters and technical parameters, और इन दोनों को कंबाइंड करके हर पैरामीटर्स के ऊपर में हम स्कोर को असाइन करें कि कौन सा स्टॉक किस पैरामीटर में विनर होके निकल गया, और फाइनल रिजल्ट आउटकम क्या होता है कि ओवरऑल कौन सा स्टॉक विनर निकल के आ रहा है। अब ये तो हो गई प्रोसेस। अब भविष्य में कोई स्टॉक वैसे परफॉर्म करेगा नहीं करेगा तो वो तो कहना मुश्किल होता है। भविष्य स्टॉक मार्केट का केवल हम एनालिसिस करके अपने आप को मार्केट में पोजीशन कर सकते हैं। भविष्य तो केवल स्टॉक मार्केट को ही पता है। वैसे तो हम Tata Motors के share and Mahindra and Mahindra के शेयर का इंडिपेंडेंट वीडियो हम लेके आ चुके हैं, लेकिन इन दोनों स्टॉक की कभी कंपैरेटिव एनालिसिस नहीं की थी और कुछ दर्शकों ने इसका रिक्वेस्ट भी किया था। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा फॉर बेटर कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग कि कंपैरेटिव एनालिसिस, जिसे लाइक टू लाइक एनालिसिस बोलते हैं, एप्पल टू एप्पल एनालिसिस बोलते हैं, उसके प्रोसेस को आप समझ सकें। तो वीडियो को ढेर सारे लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए नोटिफिकेशन के लिए, ताकि आप हमेशा अपडेटेड रहें। चलिए इस इंटरेस्टिंग चर्चा की शुरुआत करते हैं।
यदि हम पायस्ट्रॉकी स्कोर को देखें तो Tata Motors का है सेवन, जो स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल्स को इंडिकेट करता है, वहीं महिंद्रा एंड महिंद्रा का फाइव है, तो एवरेज फाइनेंशियल्स को इंडिकेट करता है। तो यहाँ पे विनर कौन हुआ? Tata Motors विनर। अगर हम स्टॉक के परफॉर्मेंस को देखें और उसका अल्फा चेक करें तो पिछले एक साल में Tata Motors के शेयर ने 90.1% से बेंचमार्क इंडेक्स निफ्टी 50 को आउट परफॉर्म किया है। वहीं महिंद्रा एंड महिंद्रा ने आउट परफॉर्म तो किया है 18.2% से, लेकिन टाटा मोटर का परफॉर्मेंस बेहतर रहा है। तो यहाँ भी विनर Tata Motors निकल के आता है। अगर हम रिलेटिव परफॉर्मेंस को देखें और पिछले तीन महीने में Tata Motors के शेयर ने निफ्टी 50 को 24.3% से आउट परफॉर्म किया है, वहीं महिंद्रा एंड महिंद्रा ने 11.8% से आउट परफॉर्म किया है। तो इस पैरामीटर में भी विनर जो है Tata Motors है। अगर वोलेटिलिटी देखें दोनों स्टॉक की तो बीटा वन ईयर का Tata Motors का 0.41 है एंड महिंद्रा एंड महिंद्रा का 0.63 है। तो दोनों ही कम वोलेटाइल स्टॉक है। तो इस पैरामीटर के आधार पर हम इसे न्यूट्रल कैटेगरी में डाल सकते हैं। क्या म्यूचुअल फंड ने लास्ट क्वार्टर में बाइंग की है? तो Tata Motors में बाइंग की है, लेकिन महिंद्रा एंड महिंद्रा में बाइंग नहीं आई है। तो यहाँ भी विनर Tata Motors निकल के आता है। क्या फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर और एफपीआई ने बाइंग की है लास्ट क्वार्टर में? तो Tata Motors में भी बाई की है और महिंद्रा एंड महिंद्रा में भी बाई की है। तो ये भी एक न्यूट्रल कैटेगरी में पैरामीटर्स आता है। अब इन दोनों कंपनी का हम पास्ट परफॉर्मेंस के आधार पर कंपैरिजन करते हैं। तो अर्निंग्स का अगर ग्रोथ देखें पिछले पांच साल का, तो Tata Motors का रहा है 50%, जबकि महिंद्रा एंड महिंद्रा का रहा है 31.7%। तो इस पैरामीटर में भी Tata Motors क्वालिफाई करता है और बेहतर परफॉर्मर है। अगर हम रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो Tata Motors का रिटर्न ऑन इक्विटी 32.5% रहा है और महिंद्रा एंड महिंद्रा का 17.1% रहा है। वैसे तो Tata Motors का जो रिटर्न ऑन इक्विटी है वो हायर है महिंद्रा एंड महिंद्रा से, लेकिन इस मेट्रिक को अगर हमें दूसरे तरीके से देखना है कि Tata Motors का डेट का जो लेवल है वो काफी हाई है, तो इस कारण से ये थोड़ा सा स्क्यूड नजर आता है हाई लेवल ऑफ डेट के कारण Tata Motors के केस में। अगर हम रिटर्न ऑन एसेट की बात करें तो Tata Motors का है 7.9% और महिंद्रा एंड महिंद्रा का है 8.2%। तो यहाँ पर विनर जो है वो महिंद्रा एंड महिंद्रा निकल के आता है। अगर रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करें तो आरओसीई 17.8% है Tata Motors का, वहीं महिंद्रा एंड महिंद्रा का है 14.5%। तो यहाँ भी विनर Tata Motors निकल के आता है। तो मैं आशा करता हूं कि बड़े ध्यान से आप इस वीडियो को देख रहे होंगे।
और देख रहे होंगे कि किस किस पैरामीटर्स में Tata Motors विनर आ रहा है और किस किस में महिंद्रा एंड महिंद्रा विनर आ रहा है, क्योंकि आपको कमेंट करना है लास्ट में कि फंडामेंटल पैरामीटर्स के आधार पर कितने पैरामीटर्स में Tata Motors विनर है और कितने पैरामीटर्स में महिंद्रा एंड महिंद्रा विनर है। तो क्या आप इसके लिए तैयार हैं? तो चलिए अब बात करते हैं कि भविष्य में ग्रोथ का फोरकास्ट क्या है, ग्रोथ का एस्टिमेट क्या है भविष्य में। तो अर्निंग की ग्रोथ की बात करें तो Tata Motors की अर्निंग जो है वो 19% पर ईयर के हिसाब से ग्रो करने की संभावना है, वहीं महिंद्रा एंड महिंद्रा की 5.3% से। तो यहां पर भी विनर Tata Motors निकल के आ रहा है। अगर रेवेन्यू ग्रोथ की बात करें तो रेवेन्यू ग्रोथ का जो एस्टिमेट है फ्यूचर में Tata Motors का 8.3% है, वहीं महिंद्रा एंड महिंद्रा का 0.3% है। तो यहां भी विनर Tata Motors निकल के आता है। अगर future estimated return on equity की बात करें तो Tata Motors का बहुत अट्रैक्टिव है 27.8%, वहीं महिंद्रा एंड महिंद्रा का है 15.2%। तो ग्रोथ प्रोजेक्शन के हिसाब से सारे पैरामीटर्स में Tata Motors विनर होके निकल के आ रहा। अब फाइनेंशियल हेल्थ को चेक करते हैं और इसके लिए हम चेक करेंगे डेट इक्विटी रेशियो। तो debt equity ratio Tata Motors का है 210%, तो काफी अधिक है, और महिंद्रा महिंद्रा का है 140.4%। तो यहां पे विनर जो है महिंद्रा एंड महिंद्रा निकल के आ रहा है। अब डेट की कवरेज की बात करते हैं तो Tata Motors का जो डेट है वो ऑपरेटिंग कैश फ्लो से कवर्ड है, जबकि महिंद्रा एंड महिंद्रा के केस में ऑपरेटिंग कैश फ्लो जो है वो निगेटिव है। तो यहां पे विनर Tata Motors निकल के आता है। और इंटरेस्ट कवरेज की बात करें तो दोनों का इंटरेस्ट जो है वो प्रॉपरली कवर्ड है अर्निंग से। Tata Motors के केस में कवरेज जो है फोर एक्स है और जबकि महिंद्रा एंड महिंद्रा के केस में थ्री टाइम्स है। वहीं अगर डेट रिडक्शन की बात करें तो पिछले पांच साल में Tata Motors का डेट जो है वो बढ़ा है, जबकि महिंद्रा एंड महिंद्रा का सेम रहा है। तो यहां पर विनर महिंद्रा एंड महिंद्रा निकल के आ रहा है। अब इन दोनों स्टॉक के वैल्यूएशन को चेक करते हैं कि स्टॉक करंट मार्केट प्राइस पे वैल्यूएशन में कैसा नजर आ रहा है। तो पहले चेक करते हैं प्राइस टू अर्निंग मल्टीपल को, पी रेशियो। तो Tata Motors का करंट पी रेशियो है 18.4 और महिंद्रा महिंद्रा का है 19.1। तो यहां पर स्लाइटली एडवांटेजियस पोजीशन पर है Tata Motors और इसीलिए वो विनर है। अगर प्राइस टू बुक रेशियो की बात करें तो Tata Motors का है 6.7 जबकि महिंद्रा एंड महिंद्रा का है 3.5। तो यहां विनर है महिंद्रा एंड महिंद्रा। अगर प्राइस टू सेल्स रेशियो की बात करें तो Tata Motors का सिर्फ 0.8 है, तो ये काफी अट्रैक्टिव नजर आ रहा है। वहीं महिंद्रा एंड महिंद्रा का 1.5 है। वैसे ये भी अधिक नहीं है, लेकिन फिर भी कंपैरेटिव पैरामीटर्स के आधार पर Tata Motors विनर निकल के आता है। अगर हम करंट मार्केट प्राइस को इंट्रिंसिक वैल्यू या फेयर वैल्यू से कंपेयर करें तो Tata Motors का शेयर एक्सपेंसिव है 66.9% से, वहीं महिंद्रा एंड महिंद्रा का शेयर बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव है 671.6% अगर हम फेयर पी रेशियो जो सिंपली वॉल स्ट्रीट ने कैलकुलेट की है उससे करंट पी को कंपेयर करें तो Tata Motors का शेयर और महिंद्रा एंड महिंद्रा का शेयर दोनों अंडर वैल्यूड नजर आ रहे हैं। तो इस पैरामीटर को भी हम न्यूट्रल पैरामीटर में रखते हैं क्योंकि कोई भी विनर यहां पर निकल के नहीं आता। तो अभी हमने Tata Motors and Mahindra and Mahindra की एक ब्रॉड फंडामेंटल्स के आधार पर कंपैरिजन किया। तो क्या आप कमेंट कर सकते हैं कि कितने पैरामीटर्स में Tata Motors विनर निकल के आया है और कितने पैरामीटर्स में महिंद्रा एंड महिंद्रा? वैसे तो ब्रॉडली समझ में आ रहा है कि ब्रॉड फंडामेंटल्स के आधार पर Tata Motors विनर निकल के आ रहा है, लेकिन फिर भी अगर आपने ध्यान से देखा है तो कितने पैरामीटर्स में Tata Motors और कितने पैरामीटर्स में महिंद्रा एंड महिंद्रा विनर होके निकल के आ रहा है। आपके कमेंट्स का हमें कमेंट सेक्शन में होगा इंतजार। तो चलिए बढ़ते हैं स्ट्रेट वे प्राइस चार्ट पर और दोनों शेयर की technical analysis करते हैं, ट्रेंड को चेक करते हैं, मार्केट के फेज को चेक करते हैं और भविष्य में करंट मार्केट प्राइस से प्राइस स्ट्रक्चर के अनुसार, चार्ट पैटर्न के अनुसार क्या पॉसिबल टारगेट हो सकते हैं Tata Motors के और महिंद्रा एंड महिंद्रा के शेयर के। तभी तो पता लगेगा कि किसमें कितना रिटर्न देने की क्षमता है भविष्य में, कौन सा स्टॉक चार्ट पैटर्न्स के हिसाब से आउट परफॉर्म करने की संभावना है भविष्य में। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा। चलिए स्ट्रेट अवे प्राइस चार्ट पर चलते हैं।
Willing to succeed in the stock market? Join DK's Diamond Club channel membership for fundamental and technical analysis. Learn strategies and risk management to stay ahead of the curve. Join now and attend our weekly meetings every Sunday.
सबसे पहले महिंद्रा एंड महिंद्रा के शेयर की technical analysis करते हैं। ये डेली प्राइस चार्ट है। मैंने पहले डेली प्राइस चार्ट को इसीलिए ओपन किया है ताकि हम इसकी ट्रेंड एनालिसिस कर सकें। तो देखिए मार्केट का structure higher highs and higher lows का मार्केट स्ट्रक्चर है। रीसेंट टाइम में इसने ये कंटिन्यूशन चार्ट पैटर्न बनाया है और ब्रेकआउट उसका हुआ है। प्राइस थोड़ा सा ओवर एक्सटेंडेड है, तो इसका तात्पर्य है कि ट्रेंड एनालिसिस के अनुसार ये एक अपट्रेंडिंग स्टॉक है और मार्कअप फेज में ट्रेड हो रहा है। सारे लॉन्ग टर्म मूविंग एवरेजेस के स्लोप अपसाइड है।
एस एम ए 200 का, एस एम ए 233 का और एस एम ए 144 का। शॉर्ट टर्म मूविंग एवरेजेस भी इंक्लाइंड अप है, इसका मतलब short term trend, intermediate trend, long term trend सारे बुलिश है। अब चलते हैं मंथली प्राइस चार्ट में ताकि इसके टारगेट को निकाल सकें। यहाँ पे देखिए बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मेशन है। इंपॉर्टेंट फॉर्मेशन ऐसे है, यहाँ पे बॉटम है और ये बॉटम है और ये इसका अपेक्स था जिसका यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ। तो एक बहुत लॉन्ग रेंज का इसमें ब्रेकआउट हुआ है। इसे दूसरे तरीके से भी समझ सकते हैं मंथली चार्ट में। प्रायर ट्रेंड बुलिश था और उसके बाद में ये डीपर करेक्शन हुआ और डीपर करेक्शन के बाद ये कप एंड हैंडल बना, ये कप बन गया और ये हैंडल पोर्शन था जिसका यहाँ ब्रेकआउट हुआ। तो अब इसका इस कप एंड हैंडल पैटर्न के अनुसार अगर हम एक टारगेट निकालें, टारगेट तो किसी भी चार्ट पैटर्न के मिनिमम एक्सपेक्टेड ऑब्जेक्टिव होते हैं, लेकिन अभी तो हम कंपैरेटिव एनालिसिस कर रहे हैं महिंद्रा एंड महिंद्रा के शेयर और Tata Motors के शेयर में, तो दोनों में लाइक टू लाइक कंपैरिजन करेंगे। तो यहाँ पर अगर मैं इसके टारगेट को प्रोजेक्ट करूं तो ये देखिए इसका पहला टारगेट तो यहाँ पर 2153 आता है, तो उसके तो करीब पहुंच रहा है। तो हम लोग दोनों शेयर में 100% एक्सपांशन के टारगेट को एक आधार बनाएंगे। तो यहाँ 100% एक्सपांशन के टारगेट के आधार पर अगर हम देखें तो करंट मार्केट प्राइस से, करंट मार्केट प्राइस कहां पर है, जब मार्केट क्लोज हुआ 23 फरवरी 2024 को, तो ये शेयर, अ, 1929.95 पर ट्रेड हो रहा है। तो पुराने जो पहले वीडियो आए थे उसमें 1900 का टारगेट तो ये अचीव कर चुका है। तो अभी भी इसमें 100% एक्सपांशन तक जाने के लिए क्वेश्चन है करीब 76-77% का। तो mahindra and mahindra share में अपसाइड तो नजर आ रहा है। अब हम तो कंपैरिजन करने बैठे हैं कि अब देखना चाहते हैं कि Tata Motors में क्या नजर आ रहा है प्राइस एक्शन के अनुसार। तो चलिए अब Tata Motors share के प्राइस चार्ट पर चलते हैं। अब हम रेफर कर रहे हैं Tata Motors के शेयर को डेली प्राइस चार्ट। यहां भी ट्रेंड बुलिश है, market structure higher highs and higher lows का मार्केट स्ट्रक्चर है। लॉन्ग टर्म मूविंग एवरेजेस को देखिए, S M A 200, S M A 233, S M A 144 सभी इंक्लाइनिंग अप हैं। Short term moving average E M A 21, E M A 55, uh, inclining up है और ये शेयर उतना ओवर एक्सटेंडेड भी नजर नहीं आ रहा है। क्वाइट इन विसिनिटी है E M A 21 and volume weighted moving average के। तो ये बात तो तय हो गई कि ये एक अपट्रेंडिंग स्टॉक है और मार्कअप फेज में ये ट्रेड हो रहा है। अब बढ़ते हैं मंथली प्राइस चार्ट में ताकि इसके टारगेट को निकाल सकें। तो ये देखिए मंथली प्राइस चार्ट में हम आ गए। यहाँ हमें क्या नजर आ रहा है, यहां पर एक मेजर राउंडिंग पैटर्न का, मल्टी ईयर राउंडिंग पैटर्न का ब्रेकआउट हुआ है। ये देखिए ब्रेकआउट हुआ है। मैं हॉरिजॉन्टल लाइन कुछ खींचता हूं, ध्यान से देखिएगा। ये मैंने एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींची, एक हॉरिजॉन्टल लाइन ये है और ये हॉरिजॉन्टल लाइन एक और ये है। तो ये दोनों जोन जो था, दोनों हॉरिजॉन्टल लाइन के बीच का जोन, ये एक रेजिस्टेंस के रूप में एक्ट कर रहा था, प्राइस का रिजेक्शन था। अब इसका यहाँ पर डिसाइसिव ब्रेकआउट हो चुका है। तो ये राउंडिंग पैटर्न के अनुसार हम एक टारगेट को निकाल सकते हैं। तो अब इसका टारगेट निकालते हैं। तो यहाँ पर अगर हम इसके लोएस्ट पॉइंट से नेकलाइन तक की दूरी को नापें और इसे प्रोजेक्ट कर दें, तो इसका इवन पहला टारगेट भी अभी काफी कुशन है, 1873 का टारगेट निकल के आ रहा है पहला टारगेट। लेकिन सिंस हमने कंपैरिजन किया था महिंद्रा एंड महिंद्रा में 100% एक्सपांशन को, तो यहाँ पे 100% एक्सपांशन को ही बेस बनाएंगे कंपैरिजन पर्पस के लिए। तो करंट मार्केट प्राइस क्या है Tata Motors की? जब मार्केट क्लोज हुआ 23 फरवरी 2024 को, तो इसकी क्लोजिंग प्राइस थी 937.15। तो यहां पर अब टारगेट को प्रोजेक्ट करते हैं। ये देखिए पहले टारगेट में भी कुशन है, इनफैक्ट 94% का। तो पहले टारगेट में भी महिंद्रा एंड महिंद्रा से आ, रिटर्न की संभावना ज्यादा है, क्योंकि महिंद्रा एंड महिंद्रा में हमने देखा कि करीब 76-77% का कुशन है 100% एक्सपांशन के लिए। और यहां पर अगर हम देखें 100% एक्सपांशन के टारगेट में तो 300% से भी अधिक के रिटर्न की संभावना है, क्योंकि ये टारगेट आता है 4105 और जबकि पहला टारगेट आता है 1873। तो इस वीडियो में हमने Tata Motors and Mahindra and Mahindra के शेयर्स का ब्रॉड फंडामेंटल्स चेक किया, दोनों की technical analysis करके ट्रेंड एनालिसिस की, किस फेज में ट्रेड हो रहा है और क्या पॉसिबल इसके लॉन्ग टर्म टारगेट्स हो सकते हैं। ये वीडियो का कोई रिकमेंडेशन नहीं है, लेकिन आपको काफी हद तक जानकारी हो गई होगी इस स्टॉक के बारे में इस हाइब्रिड एनालिसिस के माध्यम से। तो आपके कमेंट्स का हमें कमेंट सेक्शन में होगा बेसब्री से इंतजार। आपको क्या लगता है इन दोनों स्टॉक में से कौन सा स्टॉक भविष्य में आउट परफॉर्म करने की संभावना रखता है? तो फिर मिलेंगे दोस्तों अतिशीघ्र।